Bihar DElEd examination 2024 apply online start हो चुका है दोस्तों, और नोटिफिकेशन, इसका एलिजिबिलिटी और डॉक्यूमेंट और बिहार में कितना फीस लगेगा इसका सब कुछ इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। अगर आप बिहार डीएलडी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप आपका समय आ चुका है। बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड यानी बीएसईबी ने बिहार डीएलडी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। डीएलडी का फॉर्म भी आ चुका है। आपके पास बिहार डीएलडी प्रवेश परीक्षा 2024 के लिए आवेदन करने के लिए ज़्यादा समय नहीं है। डीएलडी बिहार एंट्रेंस एग्जामिनेशन का फॉर्म बीएसईबी के ऑफिशियल वेबसाइट पर उपलब्ध है, लेकिन आपको यहाँ वहाँ भटकने की ज़रूरत नहीं। हम यहाँ पे आपको डायरेक्ट लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने जा रहे हैं कि बिहार डीएलडी 2024 के लिए आवेदक फॉर्म कब से कब तक भरा जाएगा, आवेदन करने के लिए आपके पास कौन सा कागजात होनी चाहिए, इसके साथ ही Bihar DElEd exam online application 2024 के लिए पात्रता और आयु सीमा क्या होनी चाहिए, इससे जुड़ी सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। इस वीडियो का मुख्य मकसद है DLD Bihar DLD online form कैसे भरें उसके बारे में जानकारी देना। बोर्ड जो कंडक्ट करवाती है उसका नाम है दोस्तों बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड और एग्जामिनेशन का नाम है bihar deled entrance examination 2024। Category की बात करें दोस्तों तो ये एंट्रेंस एग्जामिनेशन एंड एडमिशन है और सेशन ये जो चलेगा दोस्तों वो चलेगा 2024 से 2026 तक। टोटल सीट की बात करें तो करीब करीब अनुमान लगाया जा रहा है कि 30,000 से ज़्यादा सीट अवेलेबल है और इसका नोटिफिकेशन आ चुका है और 2 फरवरी से स्टार्ट हो चुका है ये ऑनलाइन होना भी। तो आगे आपके बता दूं कि आवेदक को अनिवार्य तौर पर बिहार राज्य के मूल निवासी होना चाहिए। एलिजिबिलिटी, पहला एलिजिबिलिटी इसमें यह है दोस्तों कि आपको बिहार राज्य के मूल निवासी होना चाहिए और दूसरा एलिजिबिलिटी है आवेदक परीक्षार्थी ने 50% अंकों के साथ 12वीं कक्षा पास किया हो और 45% रिजर्वेशन कैटेगरी की है। आवेदक 12वीं कक्षा का परीक्षा देने वाले हैं वो भी फॉर्म भर सकते हैं। आवेदक की आयु कम से कम 17 साल होना चाहिए। Bihar DElEd DElEd entrance examination pattern की बात करें तो बिहार डीएलडी प्रवेश परीक्षा 2024 ऑनलाइन माध्यम से भरा जाएगा। दोस्तों ये बता दें कि इसका लास्ट डेट 15 फरवरी तक होगा डीएलडी का एग्जामिनेशन ऑनलाइन भरने का। आवेदन की आयु जैसे मैंने बता दिया कि 17 साल होना चाहिए और 12वीं कक्षा पास होना चाहिए। अगर कोई परीक्षार्थी 17 साल की उम्र है उनका और वो बिहार 10+2 का एग्जामिनेशन दे रहे हैं वो भी अपेयर हो सकते हैं। लेकिन इसका क्राइटेरिया ये है दोस्तों कि आपको जब पास होइएगा तो आपको इंटर में फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स होना चाहिए। अगर इसका हम बात करेंगे बिहार डीएलडी प्रवेश परीक्षा 2024 ऑनलाइन माध्यम से कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आयोजित किया जाएगा।
यानी आपको कंप्यूटर पे इसका टेस्ट देना होगा। इस परीक्षा में 120 प्रश्न पूछे जाएंगे जो वस्तुनिष्ठ और बहुवैकल्पिक होगा। प्रवेश परीक्षा की अवधि 150 मिनट यानी 2 घंटा 30 मिनट का होगा। सामान्य हिंदी पूछा जाएगा 25 नंबर का, जिसका 25 मार्क्स का होगा। गणित 25 क्वेश्चन होगा, जिसका भी 25, मतलब कि एक एक इसमें टोटल 120 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें से 120 मार्क्स का होगा। Bihar DELED examination 2024 application fee की बात करें तो आपको बता दें कि जनरल, ओबीसी और बीसी को 960 रुपया लगेगा एप्लीकेशन फीस, और एससी, एसटी और पीएच जो फिजिकल हैंडीकैप्ड है उनका 760 रुपया लगेगा। Bihar DELED एग्जामिनेशन 2024 के इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट की बात करें तो 10वीं का मार्कशीट होना चाहिए, 12वीं का मार्कशीट होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, प्रमाण पत्र होना चाहिए, निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। यदि आप विकलांग है तो विकलांग का प्रमाण पत्र होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए, पासबुक और फोटो भी होना चाहिए। Bihar DELED 2 ईयर का कोर्स है, चूंकि 2 साल का कोर्स है तो यहाँ पे अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज में सेलेक्ट होते हैं तो आपको दस हज़ार रुपया पर एनुअल फी लगेगा और एस सी एस टी को छः हज़ार रुपया पर एनुअल फी लगेगा और प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो करीब करीब साठ हज़ार से ऊपर लगेगा। Bihar DELED एग्जामिनेशन कैसे अप्लाई करें तो आपको बता दें दोस्तों कि Bihar DELED प्रवेश परीक्षा 2024 में आवेदन करने के लिए आपको सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट जो इस वीडियो के लिंक नीचे लिंक दिया गया वहां जाकर के क्लिक करें। अब आपको क्लिक करने के बाद न्यू रजिस्ट्रेशन विकल्प पर क्लिक करें। अब आपके सामने एक नया पेज खुलकर के आ जाएगा जहां पर आपको मांगी गई सभी जानकारी भरना होगा। सभी जानकारी को भर कर रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको लॉगिन आईडी या पासवर्ड मिल जाएगा। अब आपको लॉगिन करना होगा। इसके बाद आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म खुल करके आएगा जहां पर आपको सभी जानकारी को सही प्रकार से भरना होगा। उसके बाद आपको सभी दस्तावेज स्कैन करके अपलोड करना होगा और आवेदक शुल्क का भुगतान करना होगा। अतः में आपको सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको रसीद मिलेगा जिसे आपको सुरक्षित रखना होगा। तो जैसे कि आप इस वीडियो के नीचे चले जाइए दोस्तों, लिंक मिल जाएगा, वहां पे क्लिक करके आप पूरा प्रोसेस कर लें। और अगर आप भी एप्लीकेशन अप्लाई करना चाहते हैं और अगर किसी तरह का क्वेश्चन क्यूरी है दोस्तों तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताइए, हम आपको रिप्लाई देंगे। धन्यवाद दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर। इस तरह वीडियो नॉलेजेबल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर।